लंदन में UK की पालियमेंट में सम्मानित होने के बाद फिल्म निर्मता करण जोहन ने एक पोस्ट साजवा किया Tuesday शाम को Instagram पर करण ने लंदन से तस्वीरे भी पोस्ट की पहली तस्वीर में करण ने लंदन में ब्रिटेन की पालियमेंट के बाहर खड़े होकर लेटर का एक फोटो फ्रेम पकड़ी होए तो महीं दूसरी तस्वीर वेन्यू के अंदर ली गई थी जब उने सम्मानित किया गया था इवेंट के लिए करण ने ब्लाक कलर का उफिट रुना, पोस्ट को शेर करते हुए करण ने लिखा तोड़े हास बीन सच असपेशल दे, I am fortunate and deeply grateful to be honored at the British House of Parliament in London by the esteemed Baron's Verma of Lysa Istor We celebrated my 25th year as a filmmaker in the film industry and I launched the theater for Rocky or Rani की प्रेम कहानी 2 उनोने लिखना जारी रखा It's one of those days where I pinch myself and realize that dreams do come true. Thank you everyone for the unbest love you have shown me in my journey and I promise you there is more to come उन्की इस पोस्ट पर सलेब्स ने र्याक्त किया और उन्हें गुद विशिल थी Actress Raveena Tanda ने लिखा, Congratulations, well deserved Tiger Shroff ने कमेंट किया, Guruji congrats बागी कही हो सलेब्से में कमेंट कर, Karad Johar को congratulations कहा Karad का United Kingdom के साथ एक special bond है, उन्होंने वहाँ अपनी कई फिल्मों की shooting की है जिनमें कुछ कुछ होता है, कभी कुछी कभी गम और एदले मुश्किल शामिल है Karad जिन्होंने 1998 में व्लॉकबस्टर कुछ कुछ होता है कि साथ डायरेक्शन की शुरुआत की थी साथ साल के अंतराल की बार डायरेक्शन की कुर्सी पर लोट रहे है वो रोकी और रानी की प्रेम कहानी के लिए पूरी तरह से तयार है जो 28 जुलाई को रिलीज होगी फिल्मे में धर्मेंद्र, शबाना आजली, जया बच्चन, आलिया भट और अडवीर सेंग शामिल है